Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Guys, आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर manoj dey की तरह channel art यानी कि channel banner का ट्यूटोरियल लाइए। सो गाइस, फाइनली मैं आपके लिए वो ट्यूटोरियल लेकर के आ गया हूं जिसमें मैं आपको बहुत ही आसानी से उनकी तरह channel art बनाना सिखा दूंगा। बट इससे पहले गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe कर लेना, जिससे कि मुझे मोटिवेशन और आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो गाइस सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पे Pixellab एप्लीकेशन को ओपन करना है। अगर आपके पास ये एप्लीकेशन नहीं है तो ये आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना, वहाँ पे मैं इसका लिंक दे रखा हूँ जहाँ से इजीली आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पे जो हम Banner बनाने वाले हैं उसका साइज सेट करेंगे। सो साइज को सेट करने के लिए सिंपली आपको यहाँ कोने में थ्री डॉट का एक लाइन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इमेज साइज पे टैप करना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ प्रीसेट में कस्टम दिखेगा, इस पर टैप करके YouTube channel banner सेलेक्ट करना है। Then आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। वेल, Banner का साइज सेट करने के बाद यहाँ पे हम Banner को बनाने के लिए एक template इस्तेमाल करेंगे। सो, जो template यहाँ पे मैं यूज करूंगा इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इस कोने वाले आइकन पे क्लिक करना है। Then आपको यहाँ फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करेंगे आप अपनी डिवाइस की गैलरी में चले आएंगे। सो, जो template आप डाउनलोड किए हैं वो आपको यहाँ से गैलरी से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं ये template सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। अब गाइज ये जो हमने template ऐड किया है इसी के ऊपर जो है हम अपने एलिमेंट को ऐड करके Banner को डिजाइन करना है, जैसे कि चैनल का नेम, फोटो, Logo, ये सारी चीज़ का इस्तेमाल करना है इसके ऊपर। बट गाइज एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, ये जो एरिया है पतला सा, इसी के अंदर हमें सारे एलिमेंट्स को सजाना है और रखना है। इसके बाहर अगर हम इधर उधर रखेंगे तो हमारा Banner जो है वो कट जाएगा, यूट्यूब पे सही से सेट नहीं होगा। सो सबसे पहले हम यहाँ पे अपना फोटो ऐड करेंगे। जो लोग फोटो ऐड नहीं करना चाहते वो Logo भी ऐड कर सकते हैं। सो फोटो या Logo ऐड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करेंगे फिर से आप अपनी डिवाइस की गैलरी में चले आएंगे। सो अपनी गैलरी से फोटो या Logo जो भी ऐड करना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ से अपना फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। वेल, अपनी गैलरी से फोटो सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। गाइज यहाँ पे एक बात का ध्यान दीजिएगा, जो यहाँ पे हम फोटो यूज करेंगे उसके पीछे बैकग्राउंड नहीं होना चाहिए, यानी कि पीएनजी फॉर्मेट में होना चाहिए। अगर आपको किसी फोटो के पीछे से बैकग्राउंड हटाना नहीं आता तो इस पर भी मैं वीडियो बनाया हूँ जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप पिक्सआर्ट एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके ईजिली हटा सकते हैं किसी भी फोटो के बैकग्राउंड को। सो कुछ इस तरीके से फोटो ऐड करके सिंपली आपको इसे छोटा करना है और यहाँ पे आपको प्लेस कर देना है। इसके बाद गाइज यहाँ पे हमें अपने चैनल का नेम ऐड करना है। सो स्टार्टिंग में यहाँ पे जो न्यू टेक्स्ट का एक बॉक्स दिखा था इस पे आपको डबल टैप करके यहाँ से आपको अपने चैनल का नेम टाइप कर लेना है। नेम ऐड करने के बाद सिंपली आपको यहाँ डन पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना है।
अब गाइज यहाँ पे जो हमने टेक्स्ट ऐड किया है अपने चैनल का नेम, इसके फॉन्ट को चेंज करेंगे क्योंकि ये काफ़ी पतला है, अच्छा नहीं दिख रहा है। सो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ ए वाले आइकन पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे आपको ए बी फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो भी फॉन्ट पसंद हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे आज जो मैं फॉन्ट यूज किया हूँ वो आपको यहाँ माई फॉन्ट के सेक्शन में मिलेगा क्योंकि मैं ये अलग से डाउनलोड करके पिक्सल लैब में ऐड किया हूँ। सो यहाँ पे इस फॉन्ट का नाम है इंपैक्ट, यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डाउनलोड कर लीजिएगा। देन आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। अब गाइस यहाँ पे फॉन्ट चेंज करने के बाद सिंपली आपको इसे छोटा कर लेना है और कुछ इस वाले पोजीशन पे प्लेस कर देना है। इसके बाद गाइज यहाँ पे हमने जो नेम ऐड किया है इसके कलर को भी चेंज करेंगे। सो कलर को चेंज करने के लिए सिंपली आपको इसी ए वाले सेक्शन में ऊपर आना है और यहाँ कलर पे टैप करना है। अब गाइज यहाँ से आप जो भी कलर चाहें ले सकते हैं अपने चैनल नेम के लिए। वैसे यहाँ पे मेरे चैनल नेम में दो वर्ड है, टेक्नोलॉजी एंड 489। तो यहाँ पे मैं दोनों वर्ड्स का अलग-अलग जो है कलर रखूंगा। जैसे कि मैं यहाँ पे टेक्नोलॉजी को वाइट ही रहने देता हूँ, सो यहाँ पे सिर्फ 489 को मैं सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से मैं इसके कलर को स्काई ब्लू कर देता हूँ। ऐसे ही आप अपने दोनों वर्ड्स के कलर को चेंज कर सकते हैं नीचे सेलेक्ट करके। इतना करने के बाद गाइज आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। देन गाइज यहाँ पे जो हमने नेम ऐड किया है उसको थ्री डी टेक्सचर देने के लिए हम इसके पीछे शैडो इफेक्ट ऐड करेंगे। सो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे आपको शैडो का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके सिंपली आपको इसे इनेबल कर देना है। जैसे आप इनेबल करेंगे इसके पीछे शैडो इफेक्ट ऐड हो जाएगा। बट शैडो को एंगल देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ नीचे आपको एक्स ऑफसेट और वाई ऑफसेट का ऑप्शन मिलेगा। सो इस इन दोनों को हम थ्री थ्री कर लेंगे कुछ इस तरीके से, तो इससे हमारा शैडो सही तरीके से दिखने लगेगा। इसके बाद गाइज आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। अब गाइज इतना करने के बाद यहाँ पे अगर आप कुछ टॉपिक्स डालना चाहें अपने चैनल से रिलेटेड तो वो डाल सकते हैं। जैसे कि मैं अपने चैनल पे यूट्यूब से रिगार्डिंग टिप्स देता हूँ, ग्राफिक डिजाइनिंग का ट्यूटोरियल डालता हूँ, साथ में अनबॉक्सिंग वगैरह भी कभी-कभी करता हूँ, तो उससे रिगार्डिंग मैं यहाँ पे कुछ सब टॉपिक्स डाल देता हूँ। सो इसके लिए सिंपली आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, देन आपको यहाँ टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी आप वीडियोज डालते हो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। सो यहाँ पे सेकेंडरी टेक्स्ट ऐड करने के बाद सिंपली आपको यहाँ डन पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। गाइज आप यहाँ चाहें तो अपना स्लोगन या टैगलाइन भी ऐड कर सकते हैं। सो यहाँ से छोटा करके सिंपली आपको इसे नीचे प्लेस कर देना है अपने चैनल नेम के। इसके बाद गाइज यहाँ पे हम एक और डिजाइन एलिमेंट्स ऐड करेंगे। सो इसके लिए सिंपली आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करेंगे आप अपनी डिवाइस की गैलरी में चले आएंगे। सो जो डिजाइन एलिमेंट्स यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ सब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। फिर आपको अपनी गैलरी से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि ये वाला जो डिजाइन एलिमेंट्स है हम आज यूज करने वाले हैं, इसे सेलेक्ट करना है, देन आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। कुछ इस तरीके का ये पैटर्न है जिसे कि हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारा जो channel art है और भी अट्रैक्टिव लगेगा। सो यहाँ से कुछ इस तरीके से ऐड करने के बाद आपको छोटा करना है इसको और यहाँ कॉर्नर में आपको प्लेस कर देना है। सो गाइस कॉर्नर में प्लेस करने के बाद हमें इसकी एक कॉपी बनानी है। इसके लिए सिंपली आपको यहाँ हेक्सागोनल सेक्शन पे क्लिक करना है, देन आपको यहाँ कॉपी का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके इसकी एक कॉपी बना लेनी है। कॉपी बनाने के बाद गाइज हम इसको इस तरीके से रोटेट कर लेंगे।
और इसे दूसरी साइड यहाँ पे प्लेस कर देंगे। सो गाइस, इतना करने के बाद यहाँ पे हमारा channel art रेडी हो चुका है। अब हमें इसे सेव कर लेना है। सो सेव करने के लिए सिंपली आपको ऊपर यहाँ इस वाले आइकन पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ सेव एज इमेज पे क्लिक करना है और यहाँ से अच्छी क्वालिटी के लिए आपको डायमेंशन में कस्टम दिखेगा, इस पे क्लिक करके यहाँ पे अल्ट्रा सेलेक्ट करना है। देन आपको यहाँ सेव टू गैलरी पे क्लिक करके सेव कर लेना है। सो गाइज, होप कि अब आप भी अपने YouTube चैनल के लिए कुछ इस तरीके का manoj dey की तरह channel art बनाना सीख गए हैं। अगर अभी भी आपको इस ट्यूटोरियल से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और हाँ, अगर कोई मुझसे channel art, logo, intro, outro बनवाना चाहता है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर डिस्प्ले पे साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। सो गाइज, चलिए मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.